हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BA first year second semester home science यानी कि गृह विज्ञान के वस्त्र एवं परिधान एवं पारिवारिक संसाधन प्रबंधन का परिचय यानी कि introduction to clothing and textile and family resource management के टॉप हंड्रेड इंपॉर्टेंट बहुविकल्पीय एवं प्रश्न एवं उत्तर के बारे में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन है, राजसी वस्त्र कहा जाता है। ऑप्शन है आपके लिनन वस्त्रों को, सूती वस्त्रों को, रेशमी वस्त्रों को या फिर संश्लेषित वस्त्रों को। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशमी वस्त्रों को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, ताप सुनम्य रेशे पॉलीमर रसायन से निर्मित होते हैं, इन्हें कहा जाता है। ऑप्शन है आपके कृत्रिम रेशा, प्रोटीन रेशा, मानव रेशा या फिर सेल्यूलोज रेशा। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कृत्रिम रेशा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, आरना, आरनान, आरलान एक रेशा है। ऑप्शन है आपके मानवकृत रेशा, प्रोटीन रेशा, एक्रिनिल रेशा या फिर सेलुलोज रेशा। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका एक्रिनिल रेशा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, रेयान का शाब्दिक अर्थ है। ऑप्शन है आपके सूर्य की किरणों का विकिरण, सूर्य की किरणों का परावर्तन या फिर सूर्य की किरणों का अपवर्तन या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका सूर्य की किरणों का परावर्तन। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, फ्लेक धागा। ऑप्शन है आपके स्लब धागा का रूपांतरित एवं संशोधित रूप है, स्पाइरल धागे का रूपांतरित एवं संशोधित रूप है, लूपदार धागा है या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका स्लब धागा का रूपांतरित एवं संश्लेषित रूप है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, रेयान वस्त्रों में प्रतिस्कंदता पाई जाती है। ऑप्शन है आपके ऊन से अधिक, ऊन एवं रेशम से कम, रेशम से अधिक या फिर नायलॉन से अधिक। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशम से अधिक। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, क्षार का तनु एवं ठंडे घोल का डेकरान के रेशे पर। ऑप्शन से आपके कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, रेशे नष्ट हो जाते हैं, रेशे निर्बल हो जाते हैं या फिर रेशों में चमक आ जाती है। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, संश्लेषित रेशे डेकरान को इंग्लैंड में कहा जाता है। ऑप्शन है आपके पॉलिस्टर, टेरिलीन, एक्रिलान या फिर आर्नाल, आरलान। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका पॉलिस्टर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, राजसी वस्त्र कहा जाता है। ऑप्शन है आपके सूती वस्त्रों को, संश्लेषित वस्त्रों को, लिनन वस्त्रों को या फिर रेशमी वस्त्रों को। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशमी वस्त्रों को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है आपका, ऊन की निर्माण विधि है। ऑप्शन है आपके बुनाई, परिसज्जा, कताई या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, लिनन का दूसरा नाम है। ऑप्शन है आपके कपास, धागा, रेशा या फिर सन। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका सन। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, घर्षण कताई में ऑप्शन है आपके बिना कंघी किए केवल धुनाई किए हुए पोनियों से धागे का निर्माण होता है, घर्षण द्वारा ऐंठन दी जाती है, चिकने एवं कोमल धागे का निर्माण होता है या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका घर्षण द्वारा ऐंठन दी जाती है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, प्राकृतिक रेशों में सबसे अधिक लंबे रेशे होते हैं। ऑप्शन है आपके कपास के रेशे, जूट के रेशे, हेम्प के रेशे या फिर सिल्क के रेशे। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका सिल्क के रेशे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, सूक्ष्मदर्शी से देखने पर रेयान का अनुप्रस्थ काट दिखाई देता है। ऑप्शन है आपका ऐंठे हुए रिबन के समान, खोखली नली के समान, सीढ़ी के समान या फिर पतली पतली धारियों वाली छड़ के समान। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका पतली पतली धारियों वाली छड़ के समान। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, डेकरान के रेशों में आर्द्रता प्रति धारण क्षमता एवं अवशोषकता का ऑप्शन से आपके अभाव रहता है, अभाव नहीं रहता है, बहुत अधिक रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका अभाव रहता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, नायलॉन के रेशों पर तीव्र एवं गर्म अम्ल का ऑप्शन से आपके कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, रेशे निर्बल हो जाते हैं, रेशे घुल जाते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशे निर्बल हो जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, जादुई रेशा की संज्ञा दी गई है। ऑप्शन है आपके रेयान को, नायलॉन को, डेकरान को या फिर ऊन को। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका डेकरान को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, सभी वस्त्रों की रानी कहा जाता है। ऑप्शन है आपके रेशम को, लिनन को, कपास को या फिर नायलॉन को। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशम को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, लामा ऊँट जाति का पशु है, इसके बालों से ऊन प्राप्त होता है, यह पाया जाता है। ऑप्शन है आपके भारत में, अमेरिका में, पाकिस्तान में या फिर चीन में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका अमेरिका में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, कंघी करने से ऑप्शन से आपके रेशे सुलझकर सीधे और समांतर हो जाते हैं, रेशों की चमक बढ़ जाती है, रेशों की पेक्टिन हट जाती है या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशे सुलझकर सीधे एवं समानांतर हो जाते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है आपका, अरंडी के पेड़ों पर चलने वाले कीटों से प्राप्त रेशम को कहते हैं। ऑप्शन है आपके टसर रेशम, एरी रेशम, मूंगा रेशम या फिर जंगली रेशम। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका एरी रेशम। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, नायलॉन के धागों का, धागे का व्यास निर्भर करता है। ऑप्शन है आपके कच्ची सामग्री पर, स्पिनिटेट के छिद्रों के व्यास पर, खींचने की प्रक्रिया पर या फिर उपयुक्त सभी पर। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी पर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, किस प्रकार के धागे में फिलामेंट होते हैं? ऑप्शन से आपके कोरस्पन धागे, बहुघटक धागे, सम्मिश्रण धागे या फिर नोवेल्टी धागे। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका बहुघटक धागे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, टापा वस्त्र का निर्माण होता है। ऑप्शन से आपके कपास की छाल से, ओक के वृक्ष की छाल से, सहतूत के वृक्ष की छाल से या फिर नारियल की छाल से। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका ओक के वृक्ष की छाल से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, सलाइयों अथवा सुई की सहायता से सूत के फंदों को फंसाकर एक श्रृंखला बनाई जाती है, इस विधि को कहते हैं। ऑप्शन है आपके ब्रेडिंग, बुनाई, निटिंग या फिर क्विल्टिंग। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका निटिंग। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व का सबसे महंगा कोट मिंक बनता है। ऑप्शन से आपके विब्यूना के बालों से, मेरिनो जाति के भेड़ के धागे से, अंगोरा बकरी के बालों से या फिर कश्मीरी बकरी के बालों से। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका विब्यूना के बालों से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, लिनन की सफाई एवं धुलाई करना सरल होता है क्योंकि। ऑप्शन से आपके भीगने के पश्चात इसकी मजबूती 20% तक बढ़ जाती है, भीगने के पश्चात इसकी मजबूती 20% तक कम हो जाती है, या फिर भीगने के बाद इसकी मजबूती पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका भीगने के पश्चात इसकी मजबूती 20% तक बढ़ जाती है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, लिनन के रेशे का रंग होता है। ऑप्शन है आपके सफ़ेद, भूरा, नीला या फिर हल्का पीला। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका हल्का पीला। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, कपास के संगठन में सेल्यूलोज की मात्रा होती है। ऑप्शन है आपके 80%, 90%, 40% या फिर 0.1%। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका 90%। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, कपास की खेती के लिए मिट्टी आवश्यक है। ऑप्शन है आपके काली मिट्टी, बलुई मिट्टी, भुरभुरी एवं चिकनी मिट्टी या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका काली मिट्टी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन आपका, कपास के रेशे का मूल उद्गम स्थान है। ऑप्शन है आपके अमेरिका, भारत, श्रीलंका या फिर पाकिस्तान। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका भारत। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, सबसे पहले भारत में सूती मिल की स्थापना हुई थी। ऑप्शन है आपके कोलकाता में, मुंबई में, सूरत में या फिर अहमदाबाद में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कोलकाता में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, कपास का पौधा होता है। ऑप्शन है आपके एक द्विवर्षीय, बहुवर्षीय, छमाही या फिर एक वर्षीय। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका छमाही। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, सफ़ेद सबसे अधिक आर्द्रता अवशोषण का गुण होता है। ऑप्शन है आपके रेयान में, नायलॉन में, कपास में या फिर पॉलिस्टर में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका पॉलिस्टर में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रत्यास्थता का अर्थ है। ऑप्शन है आपके रेशों द्वारा अपनी पूर्व लंबाई को प्राप्त कर लेना, रेशों द्वारा अपनी पूर्व आयतन को प्राप्त कर लेना, रेशों के आपस में सटने का गुण या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशों द्वारा अपनी पूर्व लंबाई को प्राप्त कर लेना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, छोटे रेशों को कहा जाता है। ऑप्शन है आपके स्टेपल, फिलामेंट, इनमें से कोई नहीं या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका स्टेपल। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, सबसे अधिक आर्द्रता अवशोषक का गुण होता है। ऑप्शन है आपके रेवोंच, स्टेपल, पावलान या फिर पॉलिस्टर। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका स्टेपल। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, एसबेस्टस के रेशे पाए जाते हैं। ऑप्शन है आपके चट्टानों से, जानवरों से, पौधों से या फिर प्रयोगशाला में प्रयोग करके। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका चट्टानों से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, कौन सा रेशा वृक्ष के फल के रूप में पाया जाता है? ऑप्शन है आपके लिनन, जूट, कापोक या फिर कोई। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कापोक। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, किस पौधे की ऊंचाई 40 से 60 इंच तक होती है? ऑप्शन है आपके जूट का पौधा, कपास का पौधा, लिनन का पौधा या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका लिनन का पौधा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, जूट का उत्पादन सर्वाधिक होता है। ऑप्शन है आपके चीन में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में या फिर बांग्लादेश में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका बांग्लादेश में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, वानस्पतिक रेशों की मौलिक संरचना होती है। ऑप्शन है आपके नाइट्रोसेलुलोज, प्रोटीन, सेलुलोज या फिर पॉलिस्टर। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका सेलुलोज। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, सर्वाधिक मजबूत रेशा है। ऑप्शन है आपके रेयान, रेशम, कपास, या फिर ऊन। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कपास। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका हार्नेस। ऑप्शन है आपके ताने का बेलन होता है, कपड़े का बेलन होता है, करघे में लगा एक फ्रेम होता है या फिर कंघी के समान धातु की बनी एक रचना होती है। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका करघे में लगा एक फ्रेम होता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका वस्त्र का प्रकार निर्भर करता है। ऑप्शन है आपके रेशों के प्रकार पर, सूत के प्रकार पर, निर्माण विधि पर या फिर उपयुक्त सभी पर। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी पर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका कृत्रिम रेशम कहा जाता है। ऑप्शन है आपके रेयान, नायलॉन, लिनन या फिर ऊन। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेयान को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका डेक्रॉन के रेशे। ऑप्शन है आपके ताप के सुचालक होते हैं या फिर ताप के कुचालक होते हैं या फिर अ व ब दोनों होते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका ताप के सुचालक होते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका नायलॉन के धागे सतह पर छोटे बड़े लूप अथवा रोएं उगाए जाते हैं, इस धागे को कहते हैं। ऑप्शन है आपके स्ट्रेच धागे, स्पन धागे, बहुरेखीय धागे या फिर टेक्सचर धागे। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका टेक्सचर धागे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका सभी प्राकृतिक रेशों में से सर्वाधिक लंबे रेशे होते हैं। ऑप्शन है आपके ऊन में, कपास में, लिनन में या फिर रेशम में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशम में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका ऊन एक प्रकार के तत्व से बना होता है। ऑप्शन है आपके प्रोटीन, कार्बन, नाइट्रोजन या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका प्रोटीन। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका सर्वोत्तम किस्म के लिनन का उत्पादन होता है। ऑप्शन है आपके अमेरिका में, मिस्र में, पाकिस्तान में या फिर आयरलैंड में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका आयरलैंड में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका ढाका की मलमल का निर्माण होता है। ऑप्शन है आपके कपास के रेशे में, सिल्क के रेशे में, लिनन के रेशों में या फिर नायलॉन के रेशों में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कपास के रेशों में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका कोयार प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन है आपके नेटल के पत्ते तने से, जूट के तने से, कपास के बीज से या फिर नारियल की छाल से। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका नारियल की छाल से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका लिनन के रेशे प्राप्त होते हैं। ऑप्शन है आपके कपास के पौधे से, फ्लैक्स के पौधे से, जूट के पौधे से या फिर कैनबिस सटाइवा के पौधे से। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका फ्लैक्स के पौधे से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका वस्त्रों की लघुत्तम इकाई है। ऑप्शन है आपके धागा, रेशा, ऐंठन युक्त धागा या फिर ऐंठन रहित धागा। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है आपका, वेफ्ट नीटिंग को कहते हैं। ऑप्शन है आपके फीलिंग नीटिंग, वार्प नीटिंग, उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका फीलिंग नीटिंग। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, धागे की निर्माण प्रक्रिया कहलाती है। ऑप्शन है आपकी बुनाई प्रक्रिया, कताई प्रक्रिया, ड्राइंग आउट या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कताई प्रक्रिया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, भीगने के पश्चात रयान के रेशे की मजबूती। ऑप्शन है आपके 25 से 30 प्रतिशत तक बढ़ जाती है, 25 से 30 प्रतिशत तक घट जाती है, कोई परिवर्तन नहीं होता या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका 25 से 30 प्रतिशत तक घट जाती है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, ये रेशे जंग सिद्ध, अम्ल क्षार सिद्ध एवं अज्वलनशील होते हैं। ऑप्शन है आपके कपास के रेशे, डेकरान के रेशे, नायलॉन के रेशे या फिर एस बस्टास के रेशे। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका एस बस्टास के रेशे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, नायलॉन के धागे की बारीकी का मूल्यांकन किया जाता है। ऑप्शन है आपके मिलीमीटर, सेंटीमीटर, माइक्रोन या फिर डेनियर। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका डेनियर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, ऊन की रासायनिक विशेषता है। ऑप्शन है आपके अम्ल का प्रभाव, पसीने का प्रभाव, क्षारों का प्रभाव या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, लिनन की भूमि कहा जाता है। ऑप्शन है आपके मिस्र को, आयरलैंड को, रूस को या फिर भारत को। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका मिस्र को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, क्षार का प्रभाव किस पर हानिकारक होता है? ऑप्शन है आपके कपास, रेशम, लिनन या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, वस्त्र की मूल इकाई है। ऑप्शन है आपके रेशा, सूत, यार्न या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, वस्त्रों की आवश्यकता क्यों होती है? ऑप्शन है आपके शरीर को ढकने के लिए, फैशन, स्वतंत्रता के लिए या फिर दिखावा के लिए। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका शरीर को ढकने के लिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका, जाली बनाने की विधि मिलती जुलती है। ऑप्शन है आपके निटिंग विधि व लेस बनाने की विधि, बुनाई विधि, बिबलिंग विधि या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका बुनाई विधि। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, भराई का कार्य किया जाता है। ऑप्शन है आपके ताने के धागे से, बाने के धागे से या फिर उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका ताने के धागे से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, क्यू क्यूप्रेमोनियम विधि द्वारा रेयान निर्माण में रुई की पट्टियों को सोडा एश तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ उबालकर ब्लीच कराया जाता है। ऑप्शन है आपके क्लोरीन से, ब्लीचिंग पाउडर से, हाइड्रोजन पेरोक्साइड से या फिर उपयुक्त सभी से। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका क्लोरीन से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका डेकरान के रेशे पर ऑप्शन से कोई विरंजन का विरंजक का कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है, विरंजक का हानिकारक प्रभाव पड़ता है, उपयुक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका विरंजक का कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका मूंगा रेशम का रंग होता है। ऑप्शन है आपका सुनहरा पीला, लाल, श्वेत या फिर पीला। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका सुनहरा पीला। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका ऊन के रेशे बने होते हैं। ऑप्शन है आपके प्रोटीन के, कार्बोज के, प्रोटीन एवं कार्बोज के या फिर वसा के। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका प्रोटीन के। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका उत्तम कोटि के लिनन के रेशम रेशों की प्राप्ति होती है। ऑप्शन है आपके नीले फूलों वाले फ्लैक्स के पौधों से, सफ़ेद फूल वाले फ्लैक्स के पौधों से, उपयुक्त दोनों से या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका नीले फूल वाले फ्लैक्स के पौधों से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका बंधन क्षमता का अर्थ है। ऑप्शन है आपके रेशों के आपस में सटने का गुण, रेशों के शीघ्रता से पूर्वाकृति ग्रहण करने का गुण, रेशों के शीघ्रता से अपनी पूर्व लंबाई को प्राप्त करने का गुण या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशों के आपस में सटने का गुण। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका मर्सराइज्ड क्या है। ऑप्शन है आपके सूती कपड़े, रेशमी कपड़े, टेरिकोट के कपड़े या फिर ऊनी कपड़े। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका सूती कपड़े। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका फेंक देने वाली वस्तुएं बनाई जाती हैं। ऑप्शन है आपके कागज़ से, पॉलीयू पॉलीयूरेथेन फोम से या फिर प्लास्टिक फिल्म एवं सीट से या फिर टापा वस्त्र से। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कागज़ से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका धागे की निर्माण प्रक्रिया कहलाती है। ऑप्शन है आपके बुनाई प्रक्रिया, कताई प्रक्रिया, ड्राइंग आउट या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कताई प्रक्रिया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका रेयान के रेशे का व्यास निर्भर करता है। ऑप्शन है आपके कच्ची सामग्री पर, कोलाइडल घोल पर, स्फ्रीनेट के छिद्रों पर या फिर सभी पर। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका स्फ्रीनेट के छिद्रों पर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका पॉलिस्टर रेशे होते हैं। ऑप्शन है आपके प्रोटीन रेशे, लंबी कड़ी वाले पॉलिस्टर पॉलीमर या फिर सेलुलोज रेशे या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका लंबी कड़ी वाले पॉलीमर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका हीट सेट द्वारा नायलॉन के वस्त्र में। ऑप्शन है आपकी प्रतिस्कंदता बढ़ाई जा बढ़ाई जाती है, सिकन प्रतिरोधकता उत्पन्न की जाती है, प्रत्यास्थता बढ़ाई जाती है या फिर अवशोषकता बढ़ाया जाता है।
राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका सिकन प्रतिरोधकता उत्पन्न की जाती है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका सभी प्राकृतिक रेशों में से सर्वाधिक लंबे रेशे होते हैं। ऑप्शन है आपके ऊन के, कपास के, लिनन के या फिर रेशम के। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रेशम के। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका पश्मीना के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन है आपके कश्मीर, आंध्र, केरल या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कश्मीर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका लिनन उत्पाद की प्रविधियां हैं। ऑप्शन है आपके पानी के द्वारा, ऊंस के द्वारा, रासायनिक गलना या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका कपास पर रासायनिक प्रभाव कौन से पड़ेंगे? ऑप्शन है आपके रंग का प्रभाव, ब्लीच का प्रभाव, पसीने का प्रभाव या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका तनाव सामर्थ्य कहलाती है। ऑप्शन है आपके रेशों के द्वारा दबाव एवं झटकों को सहने की क्षमता, धागों द्वारा दबाव और झटकों की सहने की क्षमता, उपयुक्त सभी या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उपयुक्त सभी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका नाइट्रोसेलुलोज संबंधी रयान का निर्माण किस सन से प्रारंभ हुआ? ऑप्शन है आपके 1880, 1882, 1884 या फिर 1886। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका 1884। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका जादुई रेशा कहा जाता है। ऑप्शन है आपके जूट के रेशों को, रेशमी रेशों को, ऊनी रेशों को या फिर कृत्रिम रेशों को। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कृत्रिम रेशों को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका सूती कपड़े का व्यापार कहाँ होता है? ऑप्शन है आपके नेपाल, भारत, कश्मीर या फिर कोटा। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका भारत। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका मोती जैसे उभार दिखाई देते हैं। ऑप्शन है आपके उल्टी बुनाई में, सीधी बुनाई में, ए व बी दोनों में या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उल्टी बुनाई में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका कौन सा धागा लचकदार है? ऑप्शन है आपके विशेष नोवेल्टी, स्टैक्स धागा, लेसेटेम्स धागा या फिर नोवेल्टी धागा। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका स्टैक्स धागा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका रयान की खोज हुई थी। ऑप्शन आपके सत्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में, उन्नीसवीं शताब्दी में या फिर बीसवीं शताब्दी में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका उन्नीसवीं शताब्दी में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका डेक्रॉन के रेशों को सूक्ष्मदर्शी से देखने पर ऑप्शन आपके कांच की सीधी छड़ की तरह दिखाई देते हैं, रिबन की तरह घुमा हुआ ऐंठनदार दिखता है, सीढ़ियों की तरह दिखाई देता है या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका कांच की सीधी छड़ की तरह दिखाई देते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका नायलॉन की सर्वप्रथम सर्वप्रथम खोज हुई थी। ऑप्शन सबके भारत में, चीन में, अमेरिका में या फिर जापान में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका अमेरिका में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका टसर रेशम का उत्पादन होता है। ऑप्शन आपके कश्मीर में, लद्दाख में, माउंट आबू में या फिर बंगाल में, बिहार में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका बंगाल में, बिहार में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका वर्टेड वस्त्र तैयार किए जाते हैं। ऑप्शन है आपके छोटे ऊनी रेशों से, लंबे ऊनी रेशों से या फिर कपास, छोटे कपास के रेशों से या फिर लंबे कपास के रेशों से। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका लंबे ऊनी रेशों से। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका विश्व में लिनन का सर्वाधिक उत्पादन होता है। ऑप्शन है आपके रूस, आयरलैंड, स्विट्जरलैंड या फिर भारत। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका रूस। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका कपास उत्पादन के क्षेत्र में सर्वप्रथम स्थान पर है। ऑप्शन है आपके अमेरिका, भारत, चीन या फिर बांग्लादेश। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका अमेरिका। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका मानवकृत रेशा का निर्माण हुआ है। ऑप्शन है आपके सोलहवीं शताब्दी में, दसवीं शताब्दी में, उन्नीसवीं शताब्दी में या फिर बीसवीं शताब्दी में। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका बीसवीं शताब्दी में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका फैशन एवं शैली का सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन आपके बालकों पर, प्रौढ़ एवं शिक्षा, प्रौढ़ एवं वृद्ध व्यक्ति पर, युवक एवं युवतियों पर या फिर उपयुक्त सभी। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका युवक एवं युवतियों पर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका परिसज्जा के प्रकार बताएं। ऑप्शन है आपके फ्लाइट शटल, फ्लाइंग शटल, रंग, चिकनाहट या फिर धुलाई। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका चिकनाहट। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका धागों को आपस में मिलाकर गूंथकर वस्त्र बनाए जाते हैं, इन्हें कहते हैं। ऑप्शन है आपके क्विल्टिंग, निटिंग, ब्रेडिंग या फिर बुनाई। राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर होगा आपका ब्रेडिंग। तो ये था हमारा आज के टॉप हंड्रेड इंपॉर्टेंट बहुविकल्पी प्रश्न Home Science का। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे तरीके से वीडियो समझ में आया होगा और क्वेश्चंस याद हुए होंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।